हे गाइस, कैसे हो दोस्तों, मैं हूं Akash Pandey और आप देख रहे हैं न्यूज़ सेल्फ यूनिक। गाइस आपको पता है मैंने अभी पीछे ओपनिंग्स डाली थी पार्ट टाइम जॉब की, कई ढेर सारे लोगों ने मेल किया था, बट बिलीव करो उसमें से केवल दो लोग थे जिनका मेल ऐसा था कि नहीं यार इसको पढ़ना चाहिए। बाकी लोग इस तरीके से अप्लाई किए थे तो मेरे दिमाग में आया कि आप में से बहुत ढेर सारे लोग दिन भर अप्लाई करते होंगे लेकिन शॉर्टलिस्टिंग मिल ही नहीं सकती, क्योंकि वो किस तरीके से अप्लाई किए थे, किस तरीके से कन्विंस करना चाहिए, पूरी तरीके से गलत था। ना ही उनके कवर लेटर में कोई दम था, ना ही उनके रिज्यूम में कोई दम था, ना ही उन्होंने इस तरीके से कुछ मेंशन, आप में से कई लोग भी अप्लाई किए हो जो वीडियो वॉच करोगे डेफिनेटली, ना ही उन्होंने अपने काम का कोई प्रूफ दिया था कि मैं एग्जैक्टली सर इस चीज में परफेक्ट हूं। मुझे करीब करीब 10 बच्चे चाहिए थे जो एकदम परफेक्ट हो, 10 से 12। डेफिनेटली मैं देख रहा था कुछ लोग नॉन टेक्निकल में भी अच्छे हो, क्योंकि सारा काम जो टेक्निकल का है मैक्सिमम तो मैं कर लेता हूँ, बट कुछ काम बचते हैं टेक्निकल में, वो मैं शेयर करने वाला था। साथ ही साथ मेरे पास कुछ नॉन टेक्निकल काम जैसे digital marketing, video editing, graphic designing, इन सब चीज़ों का भी काम था। लेकिन कई सारे लोगों ने अप्लाई भी किया था कि सर मुझे ये आता है, ये आता है, ये आता है, बट किसी ने ये नहीं मेंशन किया कि सर ये देखो मेरा टास्क है। तो मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप फिर से अप्लाई करो, जिसको करना है कर सकते हो, क्योंकि अभी भी ओपनिंग्स खाली है मेरे पास, लगभग 8 लोगों की ओपनिंग्स खाली है, 2 लोगों को मैं हायर कर रहा हूं, ठीक है। तो उन दो लोगों को भी जल्दी से उनका काम आपको दिखेगा civil engineering गुरुकुल प्लेटफॉर्म पे। लेकिन आप में से कई लोगों ने कुछ अपना काम का सबमिट ही नहीं किया कि मुझे ये आता है। जब ये नहीं सबमिट करोगे, कल को तुम कहीं पे भी अप्लाई करोगे, क्या रिस्पॉन्स पाओगे? रिस्पॉन्स नहीं आएगा। पहले सीखो कि ईमेल राइटिंग कैसे करते हैं। गाइस बहुत ढेर सारे लोगों ने यूट्यूब पे छाप छाप के वीडियो बनाया है कि देखो किस ईमेल राइटिंग करते करते कैसे है, तो आप ईमेल राइटिंग सीखो। कई लोगों ने पास रिज्यूम भेज दिया है, apply for freelancing job, that's it, जाओ। कचरे का डिब्बा है क्या यार, ठीक है। कई लोगों ने क्या कर रखा है, कुछ भी भेज दिया, ये देखो ये कर दिया मैंने, ये भेज दिया। अरे यार उनको भेजो। अगर आप स्टेट के लिए बोल रहे हो तो स्टेट में क्या किया आपने, कुछ टास्क तो किया होगा ना, सबमिट करो, देखा तो जाए कि आपने किस तरह से लोड लगाया है, किस तरीके से कैलकुलेशन किया, कोई प्रेजेंटेशन का वे है क्या, वो तैयार करो। अगर आपको पावर पॉइंट बनाना अच्छे से आता है तो पावर पॉइंट में कोई स्लाइड्स है क्या अच्छा, आपको कंटेंट राइटिंग का काम चाहिए, है मेरे पास कंटेंट राइटिंग का, बिलीव करो, लेकिन उसमें कुछ आपने किया है, कुछ किया नहीं तो कुछ सैंपल तो बना के दिखाओ कि सर ये मेरी सैंपल वर्क्स है, जिनको दिल देख दिल खुश और लगे कि नहीं यार ये बंदा जो है राइट है। बिलीव करो करीब करीब 60-70 लोगों ने अप्लाई किया था और उसमें से जो सही तरीका था उसमें केवल एक या दो लोगों का मुझे ऐसा लगा कि नहीं यार इन्होंने थोड़ा मेहनत किया, अपना सैंपल्स दिखाया हुआ है। तो अगर आपको पार्ट टाइम जॉब चाहिए तो आप अप्लाई कर सकते हो। किस तरह का काम आता है इंपॉर्टेंट नहीं है, जो भी काम आता है उसको कुछ प्रूफ है कि आपके पास कि ये मुझे आता है, कैसे ट्रस्ट करेगा कोई भी इंसान। मान लो मैंने तुमको हायर कर लिया आज, कल तुमको मैंने बोला यार तुमको तो काम नहीं आता, फायर कर दिया, तुम चार जगह जाके यही बोल के आओगे ना अरे यार Unique Civil बकवास है। आप मुझे तो बकवास बोल दिए, लेकिन आपने जो अप्लाई किया था उसमें प्रूफ क्या दिया, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ आपके कहने से कोई नहीं मान लेगा कि आपको आता क्या है। अगर आप किसी भी कंपनी में अप्लाई कर रहे हो, Unique Civil की बात नहीं कर रहा हूं, छोड़ दो Unique Civil को, ठीक है। आप सोचो कि किसी भी कंपनी के अप्लाई कर रहे हैं तो काम का प्रूफ दो कि मुझे ये आता है, आप इसको देखो, इसके बेस पे मुझे जज करो, ठीक है। जब कोई प्रूफ ही नहीं दे रहा तो जज कैसे करे आपको। तो ये सबसे बड़ी गलती है आज के टाइम में लोगों के साथ।
अगर आप इस चीज़ को बहुत डीप में समझना चाहते हो तभी हम लोग हम लोग civil engineering गुरुकुल स्टार्ट किए हुए हैं, तो उसका एक अलग से यूट्यूब चैनल है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ पर ये सारी चीज़ें मैं सिखाने वाला हूँ कि ईमेल राइटिंग किस तरीके से करते हैं, किस तरीके से और भी जो अलग अलग टास्क है वो किस तरीके से करते हैं। उसके लिए बहुत ढेर सारे सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट भी मैं हायर करने वाला हूँ। तो मुझे लोगों की ज़रूरत तो है, लेकिन आप में से बहुत ढेर सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपने प्रूफ नहीं किया अपने आप को कि एग्जैक्टली मुझे ये आता है सर, आप मेरे को भरोसा कर सकते हो। ऐसे केवल एक या दो लोग थे। तो आपको यही सिखा रहा हूँ कि अगर आप कहीं पे भी अप्लाई कर रहे हो, सिविल की कंपनी में कर रहे हो, स्ट्रक्चर की कंपनी में कर रहे हो, जहां पे भी कर रहे हो, कुछ प्रूफ उनको शेयर करो, कवर लेटर शेयर करो, पोर्टफोलियो शेयर करो, या फिर कोई प्रोजेक्ट किया तो प्रोजेक्ट का आप सैंपल शेयर करो कि सर आप देख लो मेरी काबिलियत क्या है, उसके अकॉर्डिंग सामने वाला जज करने में उसको आसानी हो जाती है। ये मैंने आपको वीडियो बना के क्यों बताया, इसलिए जिससे कि आपको एक आइडिया लगे कि एक ऑनर किस तरीके से सोचता है, कंपनी वाला क्या सोचता है कि यार कैसा लोग चाहिए मुझे, वो आपको पता चल सके। ठीक है जी, अपनी मिस्टेक्स को अगर को याद है आप लोगों को तो नीचे कमेंट करके बताना कि सर ये समय ये ये मिस्टेक हुई थी। मैं किसी के नाम यहाँ पर नहीं लूंगा, किसी का वो नहीं करना है, बस आप यहाँ पे कमेंट कर बताना कि हाँ सर ये हम लोग करते हैं कि जस्ट रिज्यूम भेज देते हैं, सोचते हैं हो जाएगा, नहीं होगा। ठीक है, कई लोग सोचते हैं मैंने सिर्फ क्या बोलते हैं भेज दिया कि मुझे जॉब चाहिए, और कुछ कुछ लोग अपनी फैमिली कंडीशंस बताने लगते हैं, ये भाई बहुत बुरा है। ठीक है, चलो मुझे बता दिए कोई बात नहीं, मुझे अपना अगर मेंटर समझते हो तो चलो ठीक है, लेकिन किसी भी कंपनी में अपनी फैमिली को बस शेयर करो कि फैमिली इन प्रॉब्लम है, कोई भी नहीं समझेगा, हर कोई चाहता है मेरा काम हो। ठीक है, तो आप फैमिली कंडीशंस को मत दिखाओ, कोई भी इतना इमोशनल नहीं होता है कि हाँ क्या बोलते हैं अरे अरे इसकी फैमिली कंडीशन खराब, इसको काम नहीं आता फिर भी रख ले। रखेगा कोई भी तो आपके काम के बेसिस पे रखेगा। इसलिए अगर आपको अप्लाई करना है, आपको कोई भी काम आता है, आपको प्रेजेंटेशन अच्छे मतलब कंटेंट देना अच्छे से आता है, आपको किसी भी स्किल्स की परफेक्शन है, जिस भी चीज़ में परफेक्ट हो, फिर से मैं बोल रहा हूँ Gurukul civil engineering at rate Gmail dot com पर करना, बट अपना काम साथ में मेंशन करना कि सर मैंने ये किया है, इसके बेसिस पे दो आप। ठीक है जी, कई लोगों ने किया भी था ऐसा, ऐसा नहीं कि कई लोगों ने किया नहीं था, कई लोगों ने किया था बट उनका काम जो है वो अप टू द लेवल जो मुझे चाहिए था नहीं था। लेकिन मैक्सिमम लोग जो थे वो जस्ट ऐसे जैसे कि एक वो कर रहे हैं कि बस टिकट हो गया, कूड़े वाला काम कर रहे थे। ऐसा नहीं होता दोस्त, अच्छे से अप्लाई किया करो किसी भी कंपनी में, कवर लेटर अच्छे से डाला करो, रिज्यूम अच्छे से डाला करो, और उसके साथ अपना पोर्टफोलियो अच्छे से स्ट्रॉन्ग किया करो। Thank you so much for watching this video, hope you like this. अगर आप लोग अभी तक civil engineering गुरुकुल हमारे यूट्यूब चैनल पर नहीं जुड़े हैं तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि सभी लोग वहां पर जुड़िए, क्योंकि वहां पे मैं अलग-अलग मैटर एक्सपर्ट्स लेके आने वाला हूं, जो लोग आ, किसी भी एक परफेक्ट एक स्किल में परफेक्ट होंगे। जैसा आप डिमांड करोगे सर मुझे इस चीज़ में परफेक्शन चाहिए, उस तरह के लोगों को वहां पर लेके आने वाला हूं। तो एक कम्युनिटी बना रहे हैं जो कम्युनिटी अपने आप इन्हेंस करेगा, नॉलेज को इन्हेंस करेगा, सिविल के नॉलेज को इन्हेंस करेगा, कम्युनिकेशन के नॉलेज को इन्हेंस करेगा। कैसा चीज़ चाहिए civil engineering गुरुकुल पे आओ, बताओ, वहां पर नए नए लोगों को ले आके हम आपके साथ शेयर करेंगे। Thank you so much for watching video, hope like this. जय हिंद, जय भारत।